मोदी जी के सपनों में एक और सपना बुलट ट्रेन उनका ड्रीम प्रोजेक्ट बुलट ट्रेन कहां से कहां तक चलाई जा रही है गुजराद के एहमदाबाद से लेकर महारास के मुंबई तक ये इतने ही एरिया में चलाई जा रही है और इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट क्या है एक लाख करोड रुपिया और कितने लोगों के लिए है मुश्किल से दो या तीन हजार लोगों के लिए ये बॉलट ट्रेन चलाए जा रहे है इस से ज़ादे लोगों के लिए नहीं है और उस रूट पर चलाई जा रही है जिस रूट पर वर्तमान समय में जो ट्रेने चलती है जितने ट्रेने चलती है उन ट्रेनों में 40% सीट खाली रहती है उस पर चलाई जा रही है तो एक सवाल तो सीधा यही खड़ा हो जाता है कि पहले तो भाई उनी को भर लो जो 40% सीटे खाली है उन्हीं को भर लो उससे रेलवे को नुकसान हो रहा है उसी को पहले पूरा कर लो इसके अलावा जो आप बुलट ट्रेन चला रहे हैं उस ट्रेन का जो किराया है वो एहंद अबास से मुंबई जाने का जो जहाज का किराया है हवाई जहाज का जो किराया है उससे भी कम है उससे भी जादे है बुलट ट्रेन का किराया तो जब किराया जादे है और दूरी जो है वो प्लेन से व्यक्ति जल्दी तै कर लेगा तो बुलट ट्रेन में जाएगा ये प्रेल में जाना जो है वो करेगा और फिर एक लाख करोड ये जापान से जो पैसा लिया गया है क इस देश की करोरों की आबादी आज की तारीक में दो वक्त की जिसर रोटी नहीं मिलती भूंके पेट सोती है। इस देश में लगबग 40 करोरों को दो वक्त की रोटी नहीं मिलती है। तीन लाख लोग इस देश में भूंक से मर जाते हैं हर साल। दस लाक लोग इस देश में पिर्दूशन से मर जाते हैं, ये देश की हालत है, उस देश में लगबग 80 करोर लोगों को पीने का साफ पानी नहीं मिलता, हम उस देश में पुले ट्रेन चला रहे हैं, और जो ट्रेन की वर्तमान हमारी इस्तिती है, जो रेलवे का हमारा पूरा ढाचा है, अगर ये एक लाक करोर रुपया उसमें लगा दिया जाता, तो कहीं जादे बहतर आज हमारी जो रेलवे की इस्तिती है, वो हो जाती, आपने कभी देखा है, मोधी जीने कभी देखा नहीं होगा, भाजपा के लोगों ने देखा नहीं होगा, और देखा भी पर आप क्यों सोचेंगे गरीबों का, क्योंकि आप तो अंबानी, अडानी, जो बड़े-बड़े उद्योग पतिये हैं, उनकी सरकार है ना, आप तो उनके लिए काम करते हैं, गर जो पैसेंजर के डिब्बे हैं, ये बढ़ा दिये जाते, अगर ये पैसेंजर के इस देश की आम जनता को इस देश की भोली बाली जनता को दुखी और पीडित जनता को कुछ राहत मिल पाती लेकिन आप चंद लोगों को इस सुवधा का लाग देने के लिए आप एक लाग करोड का एक लाग करोड रुपे का बोज भार इस देश पर डाले हैं इस देश की हो तो बहतर होगा अगर आप देश को बरबाद करने के सपने देखेंगे तो ये सपना कम से कम एक अच्छे प्रधान मंत्री का तो नहीं हो सकता हाँ देश को बरबाद करने वाले प्रधान मंत्री का हो तो आप से निवेदन है ऐसे सपने मत देखिए जो देश को बरबादी और कंगाली के करार जगह पर ले जाएं बस मेरा सिर्फ इतना ही कहना है और देश की जनता से कहना है कि देश की जनता भी आँख खोल कर इस सारी चीज को देखे कि जो सपने देखे हैं एक लाग करोड का जिसमें बजट लेके ये बुलट ट्रेन चला रहे हैं उससे इस देश की पूरी की पूरी रेलवे की विवस्ता सुधर सकती थी अभी आपने बुम्बई में देखा बुम्बई में किस तरह से हालात हुए कि जो फूट ओवर बिरिज है बना हुआ रेलवे के उपर उसमें कितने ही लोग मर गए अगर ये विवस्ता ठीक कर दी जाती इसमें पैसा लगाया जाता तो देश के हिस में था बुलट ट्रेन बनाने की बज़ा है बस मेरा इतना ही कहना है भूलना नहीं है देश की जनता को ये सारी चीजें याद रखनी है कि प्रधान मंत्री जी के सपने से देश को कितना फायदा और कितना नुकसान हो रहा है